हेलो एवरीवन, आज डेट है ट्वेल्थ ऑफ नवंबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि नेगेव डेजर्ट को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इंफॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था थाईलैंड कंट्री को लेकर के, तो थाईलैंड कंट्री को अगर हम मैप में व्यू करें, Thailand country South East Asian country के रूप में एग्जिस्ट करता है। इसके नेबर कंट्रीज़ के नेम को अगर हम डिस्कस करें तो म्यांमार, लाओस, कंबोडिया और यहाँ पर साउथ में मलेशिया कंट्री जो है उसके साथ में अपनी बॉर्डर शेयर करता है। बहुत सारी कंट्री जो हैं वो थाईलैंड कंट्री के साथ में अपनी मैरीटाइम बॉर्डर भी शेयर करती है। देखो यहाँ पर देखिए नोम पे है, जिसके बारे में कल हमने डिस्कस किया था कि कंबोडिया की कैपिटल है नोम पे, स्पेसिफिक नेम है तो आपको पता होना चाहिए। और क्यों डिस्कस किया था कि हमारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं, जो अभी बाली में जी ट्वेंटी ग्रुप की जो मीटिंग चलेगी उसके बाद में यहाँ पर भी विजिट करेंगे किसी अदर ऑर्गेनाइजेशन के इम्पोर्टेंट पॉइंट्स में पार्टिसिपेट करने के लिए। ये जो थाईलैंड कंट्री है वो न्यूज़ में बना हुआ था कुछ टाइम पहले, क्योंकि जो थाईलैंड कंट्री है वो एशिया कॉन्टिनेंट का फर्स्ट कंट्री बन गया है जिन्होंने कैनबिस प्लांट को डीक्रिमिनलाइज डिक्लेयर कर दिया है। इससे पहले भी 2018 में जो कनाडा कंट्री है उन्होंने Canada country G twenty group का फर्स्ट ऐसा कंट्री जिन्होंने कैनबिस प्लांट को डीक्रिमिनलाइज डिक्लेयर कर दिया था। और 2013 में जो उरुग्वे कंट्री है वहाँ पर 18 ईयर एक डिसीजन लिया गया कि 18 ईयर से ऊपर के जो भी एडल्ट्स हैं उन सभी को रेगुलर किया जाएगा कि वो कैनबिस प्लांट मींस मैरिजुआना जो एक ड्रग बनाई जाती है कैनबिस प्लांट का यूज़ करते हुए उसको यूज कर सकते हैं। तो ये स्पेसिफिक फैक्ट है कि उन्होंने कैनबिस प्लांट मैरिजुआना जो है उसको लीगलाइज किया है और उन्होंने बेसिक पॉइंट ये बताया है कि वो अपने एग्रीकल्चर सेक्टर को बूस्ट करने के लिए और टूरिज्म सेक्टर को अट्रैक्ट करने के लिए ये इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं इनको लीगलाइज वे में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, ये आपको ध्यान में रखना है। The Hindu को डिस्कस अगर हम करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर राजीव गांधी असैसिनेशन केस। राजीव गांधी हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, 1991 में उनका असैसिनेशन कर दिया गया था। उसके बाद में बहुत सारे लोगों को अरेस्ट किया गया था, जिसमें कुछ लोगों को तो बहुत पहले ही एक तरीके से उनको रिलीज कर दिया गया था। फिर सेवन लोग जो हैं वो जेल में बंद थे, जिसमें से इसी साल के मिड में एजी पेरारीवलन जो है उनको भी रिलीज़ कर दिया गया। आ, उनकी मतलब जो भी इनकी सेंटेंस थी, जो भी इनका पनिशमेंट था, उनको कंप्लीट करने से पहले ही अर्ली डिसीजन लेते हुए उनको रिलीज़ कर दिया गया। तो यहाँ पर जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने आर्टिकल 142 को यूज़ करते हुए, जो अपनी स्पेशल पावर है उनको यूज़ करते हुए डिसीजन लिया था। और अभी इसी के बेसिस पर कि जब एजी पेरारीवलन को रिलीज़ कर दिया गया तो जो अदर पर्सन है उनको भी रिलीज़ कर दिया जाए, कि उसी के बेसिस पर कि सेम केस है, सेम उन्होंने जो भी उनका इन्वॉल्वमेंट था वो सेम था, तो उसी के बेसिस पर इनको भी रिलीज़ कर दिया गया है। तो यहाँ पर जो कांग्रेस पार्टी है उन्होंने बोला है कि वो इस तरीके के रिजल्ट को अनएक्सेप्टेबल है उनके लिए। ओके, स्पेसिफिक कांग्रेस पार्टी की तरफ से बोला गया कि देखो वो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, अगर उनके ऊपर अटैक हुआ है, मतलब हमारी जो कंट्री है उसकी इंटीग्रिटी, उसकी सॉवरेनिटी के ऊपर अटैक हुआ है, तो इन सारे केसेस को इस तरीके से व्यू करने की ज़रूरत है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हमारा जो आर्टिकल है ना, आर्टिकल 142, उसका यूज़ करते हुए जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन लिया था एजी पेरारीवलन के केस में। तो आप कमेंट बॉक्स में बताओगे कि आर्टिकल 142 के तहत जो है कौन से स्पेशल पावर जो हमारे सुप्रीम कोर्ट को मिली हुई है। नेक्स्ट यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि देखो जुडिशियल जितनी भी वैकेंसीज होती हैं उन सभी को फिल करने के लिए जो जुडिशरी है वो अपनी तरफ कोशिश करता है, लेकिन सेंटर की जो साइलेंस होती है जुडिशियल पोस्टिंग को लेकर के वो काफ़ी ज़्यादा कंडेमनेबल है। ओके, तो यहाँ पर कुछ टाइम पहले भी अगर हम डिस्कस करें तो लॉ मिनिस्ट्री जो है, लॉ मिनिस्टर किरण रिजिजू, उन्होंने प्रेजेंट टाइम का जो कॉलेजियम सिस्टम है उसके ऊपर ट्रांसपेरेंसी की कमी होने का एक आरोप लगाया था, एक एलिगेशन लगाया था। देखो 2015 में अगर हम बात करें तो एनजेएसी लाया गया था हमारी गवर्नमेंट के द्वारा, और एनजेएसी का प्रोविज़न जो है वो इसलिए लाया गया था कि जो कोलेजियम सिस्टम है उसमें चेंज हो सके और इसमें जुडिशियल जो मेंबर है वो तो साथ ही साथ रहें, साथ में गवर्नमेंट भी अपनी तरफ से जो एमिनेंट पर्सनैलिटीज़ हैं उनको यहाँ पर शामिल कर सके। लेकिन जो हमारी जुडिशरी है उन्होंने इसको स्क्रैप कर दिया था और स्क्रैप करने का बेसिस ये बताया था कि जुडिशरी की जो पावर है उसमें गवर्नमेंट अपना एनक्रोच करने की कोशिश कर रही है, जिससे हम डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स जो है हमारी लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, इसमें जो भी हमारी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है उसमें अगर गवर्नमेंट जो है, एग्जीक्यूटिव जो है वो यहाँ पर एंटर करेगा तो जुडिशरी की जो इंडिपेंडेंस है, जो जुडिशरी अपने लेवल पर वर्क कर पाती है, कोई भी इशू, कोई भी बिल अगर उसमें लगता है कि ये इशू बने हुए हैं, उन सभी को जो नेग्लिजेंस होना चाहिए उन सभी के ऊपर इफेक्ट गिरेगा, मतलब इंडिपेंडेंस जो है उसके ऊपर इफेक्ट गिरेगा जुडिशरी की। ओके, तो इसी के बेसिस पर जो एनजेएसी है उसको रिपील कर दिया गया था, स्क्रैप कर दिया गया था। लेकिन जो गवर्नमेंट है वो चाहती है कि प्रेजेंट टाइम में जो कॉलेजियम सिस्टम है जिसके थ्रू जुडिशरी में अपॉइंटमेंट होते हैं उन सभी में चेंजेस किए जाएं और टाइम के साथ में अपग्रेडेशन जो है वो उसमें होना चाहिए।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर एडिटोरियल पेज पर जो आर्टिकल है, देखो अभी यूजीसी ने कुछ इंपॉर्टेंट अपनी तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज़ किए हैं। यूजीसी ने डिसीजन लिया है कि अभी जब पीएचडी कोई स्टूडेंट करता है तो उनको कुछ रिसर्च पेपर जो है वो कुछ ऐसी स्टैंडर्ड जो जर्नल्स हैं उनमें पब्लिश करवाने होते थे, लेकिन इसकी वजह से जो स्टैंडर्ड जर्नल्स हैं उनकी संख्या है कम, पीएचडी की संख्या करने वाले स्टूडेंट्स की संख्या है ज़्यादा, तो उन जर्नल्स में उनके रिसर्च पेपर्स पब्लिश होना, उनको व्यू मिलना काफ़ी ज़्यादा एक लॉन्ग प्रोसीजर होता था। तो इसी को लेकर के यूजीसी ने इस बात के ऊपर डिसीजन लिया है कि ये जो भी जर्नल्स होती हैं स्टैंडर्ड जर्नल्स, उनमें आपको रिलीज़ करवाना ज़रूरी नहीं है, आप नॉर्मल किसी जर्नल में भी रिलीज़ करवा सकते हो। तो यहाँ पर राइटर का ये बोलना है कि देखो अगर हम पीएचडी होल्डर हैं और अगर रिसर्च के ऊपर हमने फोकस नहीं किया तो जो एक हमारा मेन ऑब्जेक्टिव होना चाहिए पीएचडी का वो कंप्लीट नहीं हो पाएगा। हालांकि ये जो रूल्स एंड रेगुलेशन जो चेंज करना हमने रखा है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि जिस तरीके की हमारी कंडीशन है उन सभी को हमें सॉल्व करने के लिए इस तरीके की हमें ज़रूरत होनी चाहिए। लेकिन दूसरा यहाँ पर ये बात बोली गई कि इससे क्या प्रॉब्लम बढ़ेगी कि जो रिसर्च कर रहे हैं उनको काफ़ी अच्छे लेवल पर वो जो है वो अपने रिसर्च पेपर को नहीं लिख पाएंगे। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में बोला गया है कि यूनिवर्सिटी लेवल पर या जो भी हमारे प्रोफेसर्स हैं वो अपनी तरफ से पुशअप करें, अपनी तरफ से एक्स्ट्रा इस तरीके की इन्फॉर्मेशन उनके साथ में शेयर करें कि नहीं रिसर्च जो है वो एक स्टैंडर्ड लेवल का होना चाहिए, भले ही यूजीसी ने हमें जो है वो अदर पॉइंट ऑफ व्यू से ये कुछ हमें क्या दिए हैं, छूट दी है, लेकिन हमें जो है वो अपनी स्टडी को, अपनी रिसर्च को एक अच्छे लेवल पर कंप्लीट करना है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, देखो इस आर्टिकल में फोकस किया गया है आ, कि जो हमारी हायर एजुकेशन है उनमें अगर हम उन हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में जब तक हम ऑटोनॉमी नहीं देंगे तब तक उसका जो रिजल्ट है वो अच्छे से निकल करके नहीं आ सकेगा। जैसे कि जो राइटर हैं उन्होंने यहाँ पर दो अलग-अलग जो रैंकिंग है उनकी बात की है, जैसे कि 2023 edition of the QS world university ranking, इसमें हमारे इंडिया की सिर्फ तीन इंस्टीट्यूट ऐसे हैं हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो टॉप 200 में है। अगर हम टॉप 300 की बात करें तो इसमें दूसरे तीन और, मतलब तीन और जो मिलकर के मतलब टॉप 6 हो गए, और टॉप 400 में बात करें तो दो और शामिल हैं। तो इस तरीके से आप टॉप 400 तक जाओगे तो 7-8 इंस्टीट्यूशन ही आपको देखने को मिलेंगे हमारे इंडिया के टॉप हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के रूप में। दूसरी रैंकिंग आती है the Times higher education ranking places, इसमें इंडिया के टॉप 400 में जो टॉप इंस्टीट्यूशन जो होने चाहिए, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन होने चाहिए, उसमें सिर्फ एक इंस्टीट्यूशन जो है वो शामिल है। ओके, तो आपके लिए क्वेश्चन ये है कि दोनों की दोनों जो रैंकिंग है वो कौन पब्लिश करता है, ये आप कमेंट बॉक्स में बताओगे एक तो, क्योंकि बहुत बार इन रैंकिंग्स को लेकर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर ये देखो काफ़ी ज़्यादा इशू है, प्रॉब्लम है कि हमारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो है वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर जो राइटर हैं उन्होंने अलग-अलग एग्जाम्पल भी लिए हैं, जैसे कि उन्होंने यूरोपियन यूनिवर्सिटी एसोसिएशन का एग्जाम्पल लिया है कि ये अपने डिसीजन लेने में काफ़ी ज़्यादा इंडिपेंडेंट है, अपने लेवल पर रिसर्च को लेकर के किस तरीके की एजुकेशन होनी चाहिए, क्या-क्या चेंजेस होने चाहिए, इन सभी के ऊपर वो खुद फोकस करते हैं। लेकिन हमारे इंडिया के लेवल पर अगर हम डिस्कस करें तो हमारे इंडिया में तो यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ये जो यूनिवर्सिटी है वो एक तरीके से रेगुलेटरी रेजिम जो है वो सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए रिलीज़ करती है। इसके अलावा भी बहुत सारे इंस्टीट्यूशन हैं, जैसे टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ की अगर हम बात करें तो ए आई सी टी ई इसकी गाइडलाइंस फॉलो करनी पड़ती हैं। और भी स्टेट लेवल पर बहुत सारे अपने अपने लेवल पर टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस को, अदर इंस्टीट्यूशंस को रेगुलेट करने के लिए बॉडीज़ होती हैं। तो इसके बेसिस पर जो इंडिपेंडेंट, जैसे कोई यूनिवर्सिटीज़ है, ओके, हमारे यहाँ पर क्या होता है कि जैसे यूनिवर्सिटी है, मेन यूनिवर्सिटी है, उसके अंडर जो भी कॉलेजेस आएंगी तो कॉलेजेस के रूप में एग्जिस्ट कर देंगी। लेकिन फॉरेन कंट्रीज़ में ऐसा नहीं होता है। मेन यूनिवर्सिटीज़ की ब्रांचेस के रूप में जो भी अदर यूनिवर्सिटीज़ हैं वो एज ए यूनिवर्सिटी ही अपना रोल प्ले करती हैं। मतलब वहाँ पर डिपेंडेंसी और जो आ, कम है और इंडिपेंडेंस जो है वो ज़्यादा है। जो भी इंस्टीट्यूशन है वो अपने लेवल पर डिसीजन, अपने एकेडमिक्स को, अपने स्टूडेंट्स की क्वालिटी एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए वो किस तरीके से प्रमोशन किया जा सकता है, उन सभी के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है। दूसरा यहाँ पर बोला गया है कि देखो हमारी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो है वहाँ पर जो स्टडी है वो एक तरीके से ऑथेंटिक बेस्ड होनी चाहिए। मतलब सिर्फ बुकिश नॉलेज हमें नहीं देनी है, जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो उसके ऊपर हमें फोकस करना है, तभी क्वालिटी एजुकेशन जो है वो रिलीज़ हो पाएगी। और बेसिस क्या है, ऑटोनॉमी है। तो ऑटोनॉमी के बेसिस पर हमारे जो हायर एजुकेशन जो है वो एक्सीलेंस लेवल पर वर्क कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए, ये वही जो अभी हमने फ्रंट पेज पर डिस्कस किया कि सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया है इसको लेकर के कांग्रेस ने बोला है कि इनका ये जो रिजल्ट है ये अनएक्सेप्टेबल है। नेक्स्ट यहाँ पर जो झारखंड स्टेट है उन्होंने एक बिल पास किया है कि गवर्नमेंट जॉब में रिजर्वेशन जो है उसको इंक्रीज़ करके वो 77% तक इंक्रीज़ करेंगे। अब ये जो रिजर्वेशन है इसमें S C, S T, O B C, E W S इन सभी का रिजर्वेशन जो है वो शामिल होगा। ओके, तो देखो झारखंड ऐसा पहला स्टेट नहीं है, इससे पहले भी अदर अदर स्टेट जो है वो इस तरीके का वर्क कर चुके हैं। तमिलनाडु जो स्टेट है वहाँ पर 69% तक जो है वो क्या अवेलेबल है, रिजर्वेशन। देखो 50% का जो कैप है वो इंदिरा साहनी केस में रखा गया था, जब ओबीसी को रिजर्वेशन देने की बात आई थी तब इंदिरा साहनी केस में बात बोली गई थी कि 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन रिजर्वेशन का मेन अगर हम एम की बात करें तो मेन एम ये है कि हमारी सोसाइटी में जो भी इक्वलिटी नहीं है उन सभी को हमें बनाने के लिए या फिर इक्वलिटी लाने के लिए जो भी हमारे टूल्स होने चाहिए उन सभी को हमें इम्प्लीमेंट करना होगा। तो जैसे कि अभी one zero third constitutional amendment act के थ्रू जो है वो ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन दिया गया। हमने ये माना कि जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनमें भी से भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी नहीं है और उनको हायर एजुकेशन और जो भी इम्पोर्टेंट या गवर्नमेंट जॉब में पार्टिसिपेट करने के लिए उनके पास में इक्वल जो सोर्सेज हैं वो अवेलेबल नहीं है। इसी के बेसिस पर गवर्नमेंट ने रिजर्वेशन दिया। तो रिजर्वेशन का मेन टारगेट ये है कि सोसाइटी में इक्वलिटी लेकर के आना, और इक्वलिटी कब आके आएगी? जब सभी इक्वल तरीके से रिप्रेजेंट हो पाएंगे। इसीलिए जो है वो रिजर्वेशन को एक्सटेंड किया जा सकता है कुछ स्पेसिफिक पॉइंट के बेसिस पर। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए एक सेकेंड, हाँ देखो अभी कुछ टाइम पहले जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने हट्टी कम्युनिटी साथ ही साथ में जो कर्नाटका स्टेट है, तमिलनाडु स्टेट है, वहाँ पर भी छत्तीसगढ़ जो स्टेट है और यहाँ पर कर्नाटका जो स्टेट है वहाँ पर भी कुछ कम्युनिटीज़ को एसटी में शामिल किया गया था। तो यहाँ पर बताया गया है कि अभी प्रेजेंट टाइम में देखो हिमाचल में इलेक्शन है और हट्टी कम्युनिटी को इंक्लूड करने के लिए पहले से ही प्रोविजन थे। देखो अब जो एसटी कम्युनिटी में वो शामिल हो जाएंगे तो उनको उनकी पॉपुलेशन के बेसिस पर जो हमारी लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं उनको लेकर के भी लेजिस्लेटिव असेंबलीज या फिर जो पार्लियामेंट है उनके लेवल पर भी उनको रिजर्वेशन दिया जाएगा अगर उनकी पॉपुलेशन जो है वो रिप्रेजेंटेबल ढंग से नहीं है तो। तो बहुत सारे उनको जॉब में, प्रमोशन में और जो उनकी एजुकेशन है इन सभी में यहाँ पर उनको रिजर्वेशन दिया जाएगा, जिससे उस कम्युनिटी की अपग्रेडेशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो एक रिसर्च हुआ है और इस रिसर्च में एक इम्पोर्टेंट बात बोली गई है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो हिमालयन जो रीजन है वहाँ पर ग्रे लंगूर जो है वो पाए जाते हैं। तो अलग-अलग लेवल पर, मतलब कहीं पर जो है वो कम हाइट पर उनकी अवेलेबिलिटी है और कहीं पर ज़्यादा हाइट पर उनकी अवेलेबिलिटी है। तो इसको लेकर के एक रिसर्च पाया गया कि एल्टीट्यूड के अकॉर्डिंग जो है एल्टी, एल्टीट्यूड जो है वो किसी भी कोई भी इम्पोर्टेंट एनिमल जो है उसकी डाइट को भी डिसाइड करता है, उसकी डाइट का क्या एटीट्यूड रहेगा। जैसे कि यहाँ पर ये बोला जाता है कि जो कम एल्टीट्यूड पर है, जिनकी कम हाइट पर जो लंगूर जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं, वो एक तरीके से फ्रूट्स जो है उनको कंज्यूम करते हैं, और जो ज़्यादा हाई लेवल पर हैं वो अनोदर ग्रुप मतलब फ्लावर्स जो है उनको कंज्यूम करते हैं। तो ये डिफ्रेंशिएट जो है वो देखने को मिलता है।
नेक्स्ट यहाँ पर जो ज्ञानव्यापी केस है उसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट, वहाँ पर जो शिवलिंग वाला जो एरिया था उसको प्रोटेक्शन दे रखा था, तो इसी को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने फिर से उस एरिया को एक्सटेंड कर दिया है कि एक लंबे टाइम तक उसके ऊपर निगरानी बनी रह सके और उसको सिक्योर किया जा सके। ओके, ये जो ज्ञानव्यापी केस क्या है, देखो यहाँ पर जो है वो मॉस्क्यू बनाई गई, तो इसको लेकर के एलिगेशन लगे कि यहाँ पर पहले जो है वो मंदिर अवेलेबल था। फिर इसको लेकर के रिसर्च किया गया तो माना गया कि हाँ शिवलिंग के यहाँ पर ट्रेसेस देखने को मिले हैं। तो देखो हमारे इंडिया की डाइवर्सिटी है, डाइवर्सिटी है कि हमारे यहाँ पर अलग-अलग रिलीजन है, अलग-अलग रिलीजन होंगे तो उनके वर्शिप प्लेसेस भी अलग-अलग होंगे। तो हम क्यों ऐसा करें कि हमारी जो डाइवर्सिटी है वो हमारे लिए जो है वो एक डेंजर के रूप में सामने आए। हमारी जो डाइवर्सिटी है उसका हम यूज़ कर सकते हैं हमारी कंट्री के अपग्रेडेशन के लिए। जो अलग-अलग सभी के पास में स्किल है उसका यूज किया जा सकता है कंट्री के ग्रोथ के लिए। तो ये जो भी डाइवर्सिटी है उनको अपने पर्सपेक्टिव या फिर अगर हम बात करें तो पॉलिटिकल बेनिफिट के बेसिस पर इन सभी को डिवाइड नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो डाइवर्सिटी है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ये अगर हम बात करें तो एंशिएंट टाइम से इंडिया में एग्जिस्ट करती हुई आ रही है, तो उसको हमें सस्टेन करना है, रेगुलर करना है। तो रेगुलर करना है और एक अच्छे लेवल पर रेगुलर करना है तो सभी के जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको हमें फॉलो करना होगा, उनकी एक तरीके से रिस्पेक्ट करनी होगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो यहाँ पर ट्विटर को जब तक जब से इलोन मस्क ने बाई किया है तो यहाँ पर उन्होंने बोला था कि जो ब्लू टिक है मतलब वो ही ट्विटर हैंडल जो है वो रेगुलर हो पाएंगे जिनको पास में ब्लू ब्लू टिक है। और ये ब्लू टिक जो है वो मंथली कुछ चार्जेस जो है उसके डिसाइड किए जाएंगे, उसके बेसिस पर दिए जाएंगे। तो मेन टारगेट इसका ये है कि जो भी ट्विटर हैंडल है वो फेक तरीके से रेगुलर ना किए जा सके, उनका रियल जो ओरिजिनेटर है वो पता होना चाहिए, रियल पर्सन जो उनको यूज़ कर रहा है वो पता होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पर जो है इसकी वजह से जो ट्रांसपेरेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होगी। नेक्स्ट यहाँ पर जी ट्वेंटी मीटिंग में अभी चाइना और यूएस दोनों के जो प्रेसिडेंट है वो पार्टिसिपेट करेंगे। तो यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आई है कि उस मीटिंग के बाद में चाइना और यूएस के जो प्रेसिडेंट है वो आपस में भी अपनी मीटिंग रखेंगे। तो यहाँ पर बताया गया है कि चाइना के जो प्रेसिडेंट है वो यहाँ पर जी ट्वेंटी मीटिंग में पार्टिसिपेट करने के बाद में एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन की जो मीटिंग है उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। ओके, और यूएस और चाइना के बीच में जैसे कि जो सेमीकंडक्टर चिप है उनके इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर जो यूएस की तरफ से रेगुलेशन देखने को मिले उन सभी को एक तरीके से रेगुलर किया जा सकेगा। और भी अदर इश्यूज हैं उनके ऊपर यहाँ पर डिस्कशन किया जाएगा। तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है A P E C, Asia Pacific Economic Corporation. तो ये जो एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन है इसकी अगर हम बात करें तो मैप के थ्रू हम व्यू करेंगे। देखो आप सभी को पता होगा कि ये जो ये जो ओशियन है वो कौन सा है? पैसिफिक ओशियन है। तो पैसिफिक ओशियन के रिम एरिया पर, मतलब उसके यहाँ पर अगर हम बात करें तो कोस्टल एरियाज पर जो भी जो भी कंट्रीज़ हैं या फिर ये स्मॉल स्मॉल जो आइलैंड्स हैं वो सभी इस ग्रुप के मेंबर है, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन। ये जो ग्रुप है इसको 1989 में एस्टेब्लिश किया गया था। 21 कंट्रीज़ इसके मेंबर हैं। ध्यान रखना है इंडिया इसका मेंबर नहीं है। ओके, यहाँ पर जो यूएस जो है वो भी इसका मेंबर है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, चाइना जो भी मेंबर है, जापान भी मेंबर है, रशिया भी मेंबर है, ये आपको ध्यान में रखना है, लेकिन इंडिया मेंबर नहीं है। मेन टारगेट ये है कि एशिया पैसिफिक जो है यहाँ पर जो कंट्रीज़ या फिर जो एरिया है, जो वाटर बॉडीज़ है, उन सभी में इंडिपेंडेंसी बना करके रखना, इक्वलिटी बना करके रखना और सभी के लिए इक्वल तरीके से अवेलेबल करवाना इन सारे एरियाज़ को, इसके ऊपर मेन फोकस किया जाता है। ट्रेड कनेक्टिविटी इन सभी के ऊपर जो है वो फोकस किया जाता है इस ग्रुप में। तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन है। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा आप हमारे अदर इनिशिएटिव जैसे कि daily question and answer series आती है, इसके अलावा मॉर्निंग में जो है वो डेली करंट अफेयर जो है वो आपको अवेलेबल करवाए जाते हैं, उनको आप जा कर के व्यू कर सकते हो और आप हमारा आप, आप जो है वोल्केनो परिवार के साथ में अपना सपोर्ट बनाए रख सकते हो। Okay, thank you.